Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे डायनापार टैबलेट्स के बारे में। तो हम सीखेंगे उनके बेसिक यूज़ के बारे में कि डायनापार टैबलेट्स कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है, उसके DOSE के बारे में सीखेंगे, उसके SIDE EFFECTS क्या होती है एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करेंगे और सीखेंगे डायनापार टैबलेट्स के बारे में डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा यूज़ होती है, उनके dose, side effect, warning and contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं हमारी ऐप पे जिसका नाम है PHARMAROCKS। तो ऐप डाउनलोड करके भी आप कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। तो अब समझिए डायनापार टैबलेट्स के बारे में। तो ये ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम painkiller और anti-inflammatory की कैटेगरीज में रखते हैं। कि यहाँ पे आप देखो कि इसके अंदर दो मेडिकेशंस का कॉम्बिनेशन है, एक जो है वो है डाइक्लोफेनेक है और दूसरा पैरासीटामोल। तो डाइक्लोफेनेक इसके अंदर 50 मिलीग्राम जितना है और Paracetamol-325 mg जितना ये टैबलेट्स के अंदर कॉम्बिनेशन में अवेलेबल है और जिसके मैन्युफैक्चर TROIKAA PHARMACEUTICALS LTD है कि यहाँ पे आप उसका लोगो देख सकते हैं ट्रॉइका का। तो और ट्रॉइका फार्मास्यूटिकल जो है कि इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स गुजरात में अहमदाबाद में है। यहाँ पे आप उसकी फैसिलिटी यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रॉइका की जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है। तब उसके लेबल की हम डिटेल स्टडी करें तो यहाँ पे आप देखो लेबल के ऊपर सबसे पहले ये टैबलेट्स किस टाइप की है, तो अनकोटेड टैबलेट है, उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोटिंग नहीं किया हुआ है। तो आप उसको समझो कि हाफ करके भी ले सकते हैं इस टैबलेट को। एक टैबलेट के अंदर डाइक्लोफेनेक रहेगा 50 मिलीग्राम जितना, कि जिसका सॉल्ट कंपोजिशन है डाइक्लोफेनेक सोडियम, और पैरासीटामोल उसके अंदर जो प्रेजेंट है वो है 325 मिलीग्राम जितना पैरासीटामोल ये एक टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। फिर उसके कलर की हम बात करें तो इंडिगो कार्मिन कलर इसके अंदर ऐड किया गया है कि जिसके कारण टैबलेट का आप कलर देखोगे तो इस तरह से लाइट ब्लू जैसे कलर की आपको टैबलेट्स दिखती है। यहाँ पे आप देखो तो इस तरह का एक यूनिक कलर और शेप जो है वो दिया गया है कंपनी द्वारा टैबलेट को। और यहाँ पे कंपनी ने अपना लोगो भी जो है वो एम्बोस कराया हुआ आप देख सकते हैं उसके टैबलेट्स के ऊपर। तो वेटरनरी यूज़ के लिए नहीं है, यहाँ पे खास लिखा है कि not for veterinary use, तो एनिमल्स के लिए उसको यूज़ ना करें। और लाइट से आपको उसको प्रोटेक्ट करनी है। और यहाँ पे मैन्युफैक्चरर की डिटेल है कि है कि ट्रॉयका फार्मास्यूटिकल लिमिटेड की जो गुजरात में है, अहमदाबाद। तो इस तरह से टैबलेट्स का पैकिंग आप देख सकते हैं। और डायनापार की जो डाइक्लोफेनेक सोडियम और पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन है। तो ये मेडिकेशन जो है वो non steroidal anti inflammatory drugs की कैटेगरी में आती है कि जिसके पास anti-inflammatory properties है, साथों साथ analgesic properties भी है कि जिससे ये कॉम्बिनेशन जो है वो आपको osteoarthritis, rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis जैसे कंडीशन को ट्रीट करने में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमने बात किया कि अगर आपको घुटनों का दर्द हो रहा है, फिर जॉइंट में आपको पेन हो रहा है, आपको दर्द हो रहा है आपके शरीर के अंदर, या फिर किसी भी पेनफुल कंडीशन आपके शरीर में है, जैसे कि आपको टीथ सर्जरी के बाद या उससे पहले आपको दांत में दर्द हो रहा है, किडनी स्टोन का आपको पेन हो रहा है, या फिर किसी भी टाइप का दर्द आपके शरीर में हो रहा है, तो उसको कम करने के लिए और ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। साथ ही साथ ये सूजन भी कम करती है, जिसके कारण उसकी मैकेनिज्म इस तरह से है कि ये anti-inflammatory और साथों साथ एनाल्जेसिक के तौर पे काम करता है और ये फीवर भी कम करती है। कि यहाँ पे आप देखो कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स रिलीज होते हैं आपके शरीर के अंदर और वो आगे जाके जो तैयार होते हैं किस तरह से, तो अराचिडोनिक एसिड जो होता है वो कॉक्स एंजाइम की, जिसका नाम होता है साइक्लोऑक्सीजनेस एंजाइम, उनको यूटिलाइज करके बनाता है प्रोस्टाग्लैंडिन कि जिसको कॉक्स एंजाइम्स कहा जाता है। तो ये जो मेडिकेशन क्या करती है, जो कॉक्स एंजाइम्स होते हैं उनकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर देती है। कि आप समझो कि डायनापार के टैबलेट्स लेते हैं तो डायनापार जैसे ही आपके शरीर में जाके डिसॉल्व हो जाती है और फिर उसकी मेडिकेशन वहाँ पे ऑब्जर्व होती है, तो सबसे पहले ये कॉक्स एंजाइम को इनहिबिट कर देगी। अब आप मान लो कि समझो कि कॉक्स एंजाइम्स नहीं है तो भले अराचिडोनिक एसिड यहाँ पे प्रेजेंट है पर कॉक्स नहीं होगा तो प्रोस्टाग्लैंडिन्स नहीं बनेंगे, और प्रोस्टाग्लैंडिन्स नहीं होगा या फिर धीरे धीरे कम हो जाएगा तो पेन के सेंसेशंस कम हो जाते हैं, सूजन कम होने लगती है और फीवर यानी कि बुखार भी कम हो जाता है। तो इस तरह से ये डायनापार टैबलेट जो है वो काम करता है। वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि हमारी सेकंड चैनल है, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब उसके DOSE के बारे में आप समझो तो डायनापार टैबलेट्स जो आप एक टैबलेट दिन में दो या तीन बार जो है आप खा सकते हैं। कि यहाँ पे आप ये जो टैबलेट है उसको एक सुबह और एक शाम इस तरह से खा सकते हैं, या फिर ज़्यादा पेन है तो दिन में तीन बार भी पेशेंट ले सकते हैं। पर यूजुअली लो DOSE से आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं कि स्टार्टिंग में आप एक टैबलेट खाते हैं पर डे, फिर ऐसा लगे कि एक से ठीक नहीं हो रहा तो ही आप दो लीजिए, वरना समझो कि आप एक टैबलेट लेकर आपको दर्द से राहत मिलती है, तो दिन में दो टैबलेट खाने की ज़रूरत नहीं रहती। तो उसके इंडिकेशंस जो हम देखें तो जो पेन रिलीफ के तौर पे काम करता है ये डायनापार टैबलेट, कि जितने भी अलग अलग टाइप के जो दर्द होते हैं उसके लिए डायनापार टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया। जैसे कि आपको समझो कि बैक पेन हो रहा है, और जोड़ों में दर्द हो रहा है, दांत में दर्द हो रहा है, मसल्स पेन हो रहे हैं, बुखार है और साथ में आपको ऐसे पेनफुल कंडीशन हो रही है कि आपके पूरे बदन में दर्द हो रहा है, तो ये सभी कंडीशंस को डायनापार ट्रीट करता है। फिर समझो कि बॉन फ्रैक्चर हुआ है, मसल्स क्रैम है, जॉइंट पेन है, सभी को ये मेडिकेशन जो है वो ट्रीट करती है। इसके कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं, जैसे कि आपको वॉमिटिंग हो सकती है ये लेने के बाद, पेट में दर्द हो सकता है, एपिगैस्ट्रिक पेन जिसको हम कहते हैं, और नोजिया वॉमिटिंग मतलब कि उल्टी हो जाना, जी घबराना, इनडाइजेशन मतलब कि खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ है आप ऐसा फील करें, जिसको अपाचन की कंडीशन हम कहते हैं, डायरिया हो जाते हैं कुछ लोगों को, हार्ट बर्न मतलब कि सीने में जलन या फिर भूख कम हो जाना, तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स डेवलप करती है डायनापार। उसके कुछ सीरियस साइड इफेक्ट्स कुछ लोगों को हो सकते हैं, जैसे कि irregular heart beat, blood pressure बढ़ना, सूजन, डिजीनेस, हेडेक। तो अगर कोई भी ऐसे सीरियस SIDE EFFECT आप नोटिस कर दे तो तुरंत डायनापार को लेना बंद कर दे। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की हम बात करें तो अगर आपको non steroidal anti inflammatory drugs की एलर्जी है तो डायनापार टैबलेट को यूज़ ना करें, बिकॉज उसके अंदर दो कॉम्बिनेशन में है, डाइक्लोफेनेक है और साथ में पैरासीटामोल है। फिर अगर आप हार्ट रिलेटेड पेशेंट है तो उसको अवॉइड करें। पेरिफेरल आर्टरी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम मतलब कि आपके आर्टरीज की जो ब्लड वेसल्स होती है उसमें फैट जमा हुआ है, वो नैरो हो गई है, या फिर आपको हार्ट रिलेटेड बीमारी है कि जिसको कार्डियोवास्कुलर सिस्टम रिलेटेड डिसीज या फिर डिसऑर्डर्स कहते हैं, वो लोग उसको यूज़ ना करें। फिर पेप्टिक अल्सर की जिनको पेट में अल्सर है, गैस्ट्रिक अल्सर है या फिर इसोफेगियल अल्सर है, डिओडिनल अल्सर है, तो किसी भी टाइप का अल्सर है तो वो लोग इसको ना खाएं। आपका लीवर ख़राब है या फिर किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, और बच्चों में उसको खासकर अवॉइड करें, सिर्फ और सिर्फ ऐसा हो तो पैरासीटामोल आप यूज़ करें। और प्रेगनेंसी में भी इसको अवॉइड करें बिकॉज उसके साथ कॉम्बिनेशन में डाइक्लोफेनेक है। और प्रेगनेंसी में आपको ऐसा कुछ हो, फीवर वगैरह दर्द है, तो सिर्फ और सिर्फ आप पैरासीटामोल खाएं, इसके अलावा कोई painkiller दूसरे लेने की ज़रूरत नहीं रहती। तो ऐसे ही हम आपको सिखाएंगे मेडिसिन कोर्स के अंदर डिटेल में दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके DOSE के बारे में, उनके साइड इफेक्ट्स, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो disease and medicine related course को एक्सेस करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर ऐप डाउनलोड करें हमारी PHARMAROCKS, या फिर हमारे नंबर पे आप कांटेक्ट करें। हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Good luck and all the best.